अस्सलाम वालेकुम students, class LKG science book में आज हम पढ़ेंगे पेज नंबर 40 पे traffic lights. We must obey the traffic lights on the road. हमें रोड पे ट्रैफिक लाइट्स को मानना चाहिए। तो ट्रैफिक लाइट्स में कितने कलर होते हैं बच्चों? तीन कलर होते हैं। सबसे पहले रेड, फिर येलो, फिर ग्रीन। तो बच्चों कौन कौन से कलर होते हैं? रेड यानी लाल, येलो मतलब पीला, ग्रीन मतलब हरा। ठीक है बच्चों, ये तीन कलर ट्रैफिक लाइट्स में होते हैं। तो सबसे पहले क्या है? रेड से स्टॉप। रेड क्या कहते हैं? स्टॉप, यानी वहाँ वहीं पर हमें रुकना है। Yellow says get ready. Yellow क्या हमें सिग्नल देता है? हमें रेडी होना है। ग्रीन सेज गो, तो ग्रीन क्या कहता है? हमें वहाँ से जाना है। एंड ऑफ वी गो, फिर हम क्या करते हैं? चले जाते हैं वहाँ से। बच्चों ट्रैफिक लाइट्स, ट्रैफिक लाइट में जब भी रेड कलर जलेगी तो हमें ये सोचना है कि हमें अपनी गाड़ी वहाँ पर रोक देना है। ठीक है, फिर इसके बाद येलो सेस गेट रेडी। जब येलो कलर जलेगी वहाँ पे तो हमें क्या समझना है कि हमें रेडी होना है जाने के लिए। ग्रीन सेस गो, जब भी ग्रीन कलर आएगा वहाँ पे ट्रैफिक लाइट में हमें ग्रीन कलर जब भी दिखाई देगा हमें वहाँ से जाना है। ठीक है बच्चों, रेड का मतलब क्या है? स्टॉप। येलो का मतलब क्या है? गेट रेडी, यानी रेडी होना है। ग्रीन का मतलब यानी गो, हमें वहाँ से जाना है। फिर इसके बाद पेज नंबर 41 पे क्या है? Safety on the road. Road पे हमें क्या क्या सेफ्टी, क्या मतलब कैसे सेफ रहना चाहिए, क्या क्या सेफ्टीज होते हैं। We must follow these safe habits. हमें इन सेफ हैबिट्स जो हमें यहाँ पे दिखाए हैं, इन सेफ हैबिट्स को हमें फॉलो करने हैं। When we are on the road, जब हम रोड पे होते हैं तब हमें इन सेफ, सेफ हैबिट्स को फॉलो करने चाहिए। सबसे पहले क्या है? Do not play on the road. हमें रोड पे क्या नहीं करना चाहिए? खेलना नहीं चाहिए। हमें रोड पे नहीं खेलना चाहिए। बच्चे अक्सर क्या करते हैं? रोड पे खेलते हैं, तो हमें ये नहीं करना चाहिए रोड पे। फिर इसके बाद cross only at the zebra crossing. हमें ज़ेबरा क्रॉसिंग पे ही रोड क्रॉस करना है, तो ज़ेबरा क्रॉसिंग से ही हमें रोड क्रॉस करना है। फिर इसके बाद do not put your head out of a moving bus और कार। हमें चलते हुए बस या।